अब आ गया ECM, Electrochemical machining. MondalSir चिल्ला चिल्ला के बोला था आया है, आता है, आएगा। अब एक क्वेश्चन देख के कुछ लोग पगला जा रहा है कि क्या क्या दे दिया। बेटा 2013 में बिल्कुल सेम क्वेश्चन आया था, इससे थोड़ा डिफिकल्ट तरीका से दिया था। यहाँ पे तो 100% एफिशिएंसी है। Electrochemical machining operation are performed with the tungsten as a tool and the copper and aluminum as the different workpiece material. Properties of the copper and aluminum are given below. Given below. Material copper, इसका जो ये, जो एटॉमिक वेट है इतना है, वैलेंसी इतना है, डेंसिटी इतना है। एल्यूमिनियम वैलेंसी इतना है, डेंसिटी इतना है। Uh, ignore electro, um, uh, over potential and assume that current efficiency is 100% of the workpiece material under the identical condition. If the material removal rate is the copper is इतना gram milligram per second, then MRR of aluminum will be milligram per second, round off 2 decimal places. देखो बेटा, आप बोल रहे हो कि ऐसा क्वेश्चन मैंने कभी देखा नहीं। मंडल बोलता है बेटा तुम्हारे पास जो, आ, ये जो मटेरियल है वो एक बार खोल के देखो। And this is in page number कितना है, 7। तो पेज नंबर 7 में 55 स्लाइड, थोड़ा सा आंख फाड़ के देख लो, जस्ट 55 स्लाइड, पेज नंबर 55 स्लाइड। एग्जैक्टली आंसर नहीं मैच किया तो मेरा नाम, नाम जो है, नाम में कुछ भी कर देना, ठीक है, देख लो। During electrochemical machining, ECM of iron atomic weight इतना, वैलेंसी इतना, करंट हाँ, इतना एम्पियर एंड 90% करंट efficiency. बोल दिया करंट efficiency, यहाँ पे करंट efficiency भी बोला था, यहाँ पर तो 100% है, ठीक है। The material removal rate is this and titanium जो आपका atomic weight is this and valency machine of the ECM process is this and 90% ये भी करंट efficiency. तो आपका क्या होगा, एग्जैक्टली सिमिलर क्वेश्चन है, सिर्फ डेटा चेंज कर दिया, 100% कर दिया और एक कर दिया। तो आप बोलोगे मुझे मैं कुछ नहीं करूंगा, ऐसा थोड़ी होता है। तो इसमें आपको सोच विचार करना है एंड इसके हिसाब से आप देखो क्या होना चाहिए। बोला सर हमने पढ़े थे कि अगर ग्राम में कोई होता है, ग्राम में, ग्राम में, क्या वो भूल गया क्या? हाँ, अभी तो बोलेंगे कि यूनिट का माँ बाप मैं नहीं रखता हूं पढ़ने के टाइम में, ठीक है, क्योंकि जब हमने पढ़े थे, जो पढ़ा रहे थे वो भी यूनिट का माँ बाप नहीं रखता, मैं भी नहीं रखता हूं। भाई ऐसा नहीं चलेगा, यूनिट का माँ बाप रखना बहुत जरूरी है। एंड उसके चक्कर में यूनिट अगर आपने गड़बड़ किया तो इस क्वेश्चन में तेल आपका निकाल के आ जाएगा, क्योंकि ज्यादातर स्टूडेंट का जिसका प्रॉब्लम हुआ है, ठीक है, क्योंकि मेरे जो, मेरे से जो पढ़ा है उसका तो यूनिट का हमने दिमाग में तो मैं ऐसा घुसा के रखा था कि यूनिट का कोई गलती करेगा नहीं, कि अगर क्वेश्चन में, क्वेश्चन में ग्राम पर सेकेंड, ग्राम पर सेकेंड है, तो सारे जो है आपका यहाँ पे नीचे रो नहीं होगा। और अगर आपने बोलोगे नहीं मेरा सेंटीमीटर के ऊपर सेकेंड है तो नीचे एक रो होगा, बस ये बात आपका ध्यान रखना है। एंड ये बात अगर जिसने ध्यान, ध्यान रखा है, जिसने यूनिट का ध्यान रखा है उसके लिए क्वेश्चन मूंगफली है, और जिसने यूनिट का ध्यान नहीं रखा उसके लिए तेल निकल के आ गया। तो सबसे पहले बोलेंगे सर इस क्वेश्चन को सॉल्व कैसे करें ना, आपको पता है जो मेटल रिमूवल रेट है that is equal to M R R, ये आपका एम लिख सकते हो, एम डॉट नहीं तो लिख सकते हो M R R metal removal rate that is equal to E into I divide by F. E क्या है ना, equivalent weight, that is equal to atomic weight divide by valency into I divide by F. Yes okay. Rho क्यों नहीं दिया, बोला क्वेश्चन में ग्राम पर सेकेंड है तो इसके हिसाब से हमें ग्राम पर सेकेंड में मिलेगा इसका आंसर, ग्राम पर सेकेंड। अच्छा, सीजीएस यूनिट में एसीसी होता है और एस में एस होता है, सीजीएस में एसी। तो ये अगर ऐसा है तब बोलेंगे सर आप देखिए कि आपका जो मेटल रिमूवल रेट है that is proportional to A into I divide by V into F हो रहा है। बोला हो रहा है, ये तो एफ काट ही दो, ये तो कांस्टेंट है, बोला ये भी कांस्टेंट है। और इन दिस क्वेश्चन सब कुछ कांस्टेंट बोल रहा है तो इसका मतलब क्या होगा, आई भी कांस्टेंट होगा, तो ये भी काट ही दो क्योंकि दोनों का आई तो सेम ही होगा, नहीं तो कैसे क्वेश्चन सॉल्व, मतलब एग्जामिनर तो बोल ही देना तो सारे बाकी पैरामीटर सेम है। बोला सर इसका मतलब एमआरआर जो होगा एटॉमिक वेट बाय वैलेंसी का रेशियो होगा, तो मतलब आप बोलोगे sir MRR of metal removal rate of aluminium जो पूछा गया divide by MRR metal removal rate of किसका, copper, that is equal to आपका एल्यूमिनियम है तो एल्यूमिनियम का एटॉमिक वेट, तो atomic weight divide by valency of aluminium divided by इसमें हो जाएगा atomic weight divide by valency, valency ऊपर चला जाएगा ऑफ कॉपर। बस खेल खत्म, बस खेल खत्म। बोला सर इसमें तो क्वेश्चन में दे ही रखा था क्योंकि अब ज्यादा कैलकुलेशन करने का जरूरत ही नहीं है। आपका M R R of aluminium that is equal to, आप डेटा पुट करो, बोला एटॉमिक वेट ऑफ एल्यूमिनियम यहाँ पे दे रखा है 27 divide by 3 into valency of copper, बोला कॉपर का दे रखा है कितना टू एन एस सिक्सटी थ्री, और इसके बाद इसका जो, अ, कॉपर का, कॉपर का तो जगह यहाँ पे मल्टीप्लाई होगा ना, बोला हाँ उसका कितना दे रखा है, बोला सर इसने रखा था 100 मिलीग्राम, ओ ग्राम में ना तो मिलीग्राम, तो ए भी मिलीग्राम तो ए भी मिलीग्राम आएगा, दोनों तरफ मिलीग्राम कर दिया, तब जाके आ जाएगा इतना मिलीग्राम पर सेकेंड। तो ये आपका खेल है जो सोच विचार करना है। फिर आप डेटा पुट करो कैलकुलेटर में, जैसे डेटा पुट करोगे सीधा आपका आंसर आ जा रहा है that is equal to five seven milligram per second. तो ये आपका 28.57 होगा। यस, ये आपका आंसर है and this is correct value, 28.57 will be the answer, 28.57। Okay, चलो खुश रहो।